नाइन ड्रोसेरा। दोस्तों, ये एक यूरोपियन प्लांट है। इसकी तकरीबन 130 स्पीसीज होती हैं। ये पौधा अपने खूबसूरत वाइट फ्लावर्स और अजीबोगरीब ग्लूनुमा पत्तों से आसानी से पहचाना जा सकता है। इसके फूल गर्मियों के मौसम में निकलते हैं, लेकिन ये पौधा शिकार अपने पत्तों के ज़रिए करता है। इसके पत्ते बहुत अट्रैक्टिव होते हैं और इंसेक्ट्स इनके ऊपर आकर बैठ जाती हैं। एक दफ़ा जब कोई कीड़ा इसके ऊपर आकर बैठता है तो ये पौधा ग्लू रिलीज़ करता है और ये कीड़ा इसके साथ चिपक जाता है। ये हर तरह की इंसेक्ट्स के लिए जानलेवा होता है। मक्खियाँ और फ्लाई इंसेक्ट्स इसकी अट्रैक्टिव खुशबू की वजह से इसकी तरफ़ आती हैं, लेकिन एक दफ़ा इस पर बैठने के बाद उड़ पाना नामुमकिन है। ये पौधा इस ग्लू की मदद से कीड़ों को पकड़ लेता है और पकड़ने के बाद इन्हें फोल्ड कर लेता है। इसके बाद इसका डाइजेस्टिंग प्रोसेस शुरू हो जाता है। इस पौधे की कुछ बड़ी नस्लें भी हैं जो कि मेंढक और छोटे परिंदों का शिकार करती हैं। ये वाकई में बहुत अजीब है। नंबर एट, डायोनिया मिस्पिला। दोस्तों, इस पौधे को फ्लाई ट्रैप भी कहा जाता है। ये दुनिया का ऐसा पौधा है जो कि उड़ती हुई मक्खियों और हशरात को पकड़ सकता है। इवन इसे कोई भी इंसान अपनी खुली आँखों से आसानी से देख सकता है। इसे देखने के लिए कोई स्लो मोशन कैमरे की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। इस पौधे के पत्ते किसी मॉन्स्टर के मुँह की तरह होते हैं। जब भी इसके करीब या इसके अंदर कोई जानदार जाता है तो ये इसे दबोच लेता है और इसे दोबारा बाहर जाने का मौका नहीं मिलता। माहिरीन के मुताबिक इस पौधे का दिमाग भी होता है, क्योंकि ये पौधा ज़िंदा जानदारों और दूसरी चीज़ों में फ़र्क कर सकता है। अगर इसके मुंह में कोई जानवर ना हो तो ये हर आधे घंटे बाद अपना मुंह खोल लेता है और एक दफ़ा किसी कीड़े को पकड़ने के बाद कई हफ्तों तक ये बंद रहता है और इसे डाइजेस्ट करता रहता है। मज़े की बात यह है कि आप इस पौधे को कई फ्लावर शॉप से भी ख़रीद सकते हैं। अगर आपके घर में मक्खियाँ बहुत ज़्यादा हैं तो ये पौधा इनसे छुटकारा पाने के लिए बेस्ट रहेगा। नंबर सेवन, सेरासीनिया। दोस्तों, ये अनयूजुअल और अट्रैक्टिव नजर आने वाला पौधा नॉर्थ अमेरिका और साउथ ईस्टर्न रीजन में पाया जाता है। ये पौधा बहुत ही ब्राइट होता है। इसके खूबसूरत फूल होते हैं और गहरे सब्ज पत्ते होते हैं। इस पूरे पौधे पर ही डार्क लाइंस होती हैं जिनसे ये और भी अच्छा लगता है। ये एक इन्वेल्प की तरह खुला होता है और इसके अंदर एक जूस नुमा मादा भी होता है। मक्खियाँ और दूसरे हशरात इस पौधे में से ये मीठा जूस पीने के लिए आते हैं और वहीं फंस जाते हैं। इसके फूल पर बाल होते हैं और वो ऐसी डायरेक्शन में होते हैं कि इंसेक्ट्स सीधी इसके अंदर चली जाती हैं। सबसे अमेजिंग बात यह है कि इसके ऊपर एक कप बना होता है जिससे बारिश का पानी और शबनम का पानी सीधा इसके अंदर जाता है और इसी से इसके अंदर ये जूस बनता है।
एक दफ़ा कोई इंसेक्ट इसके अंदर ट्रैप हो जाती है तो वो इसके जूस के अंदर डूब कर मर जाती है और पौधे को नाइट्रोजन, कैल्शियम और मैग्नीशियम प्रोवाइड करती है। ये पौधा वाकई में कमाल का है। नंबर सिक्स बिबलस। दोस्तों, इस पौधे को हैंसन बिबलस भी कहा जाता है। ये पौधा ऑस्ट्रेलिया, न्यू गिनी और वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। इस पौधे को रेनबो प्लांट भी कहा जाता है क्योंकि इसकी लुक कलरफुल और बिल्कुल फ्रेश होती है। इसमें सबसे अजीब बात यह है कि इसकी शाखों पर जेलीनुमा पत्ते होते हैं जो पूरे पौधे पर मौजूद होते हैं। जब भी कोई कीड़ा या फिर सुंडी या इवन स्मॉल क्रिएचर्स इसके ऊपर चलते हैं तो ये इसे पकड़ लेता है और जानवर इस ग्लू में फंस जाता है। ये पौधा हर तरह के जानवरों को मारकर इन्हें डाइजेस्ट कर सकता है। इवन कुछ ऑस्ट्रेलियन एक्सपर्ट्स का मानना है कि ये इंसान के जिस्म को भी खुराक के तौर पर इस्तेमाल कर सकता है, लेकिन बहरहाल इन इलाकों में जहां पर यह पाया जाता है वहां इसके इन अजीब पत्तों को ग्लू के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। नंबर फाइव डार्लिंगटोनिया। दोस्तों, ये दुनिया के सबसे रेयर पौधों में से एक है। ये अपनी नस्ल का वाहिद पौधा है। इस तरह के प्लांट्स सिर्फ नॉर्थ कैलिफोर्निया और ओरेगन में पाए जाते हैं। इस पौधे की सबसे फेवरेट डिश स्वैम्प बीज होती है। इसे यूनिक इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसकी शक्ल एक कोबरा की तरह होती है। इस पौधे को कोबरा प्लांट भी कहा जाता है क्योंकि इसकी शेप और हुड एक सांप की तरह होती है। ये बाकी पौधों से काफ़ी खतरनाक होता है क्योंकि इंसेक्ट्स ना सिर्फ इसके जग में मौजूद जूस में गिरकर मरती हैं, बल्कि अगर कोई कीड़ा इस पर आकर बैठता है तो ये इसे अपने अंदर खींच लेता है और इसके लंबे साइज की वजह से जानदारों का वापस ऊपर आ पाना नामुमकिन है। नंबर फोर यूट्रिकुलेरिया। दोस्तों, ये पौधा खड़े पानी की झीलों में या फिर नदियों में पाया जाता है। इसकी 200 से ज़्यादा स्पीसीज मौजूद हैं। इस पौधे की जड़ें नहीं होती। ये अपनी पूरी खुराक जानदारों को खाकर हासिल करता है। इस पौधे का ट्रैप एक बबल की तरह होता है। पानी के ऊपर इसके सिर्फ फूल होते हैं, लेकिन पानी के अंदर इसकी शाखों के साथ पत्ते और बबल नुमा ट्रैप बने होते हैं। इस बबल में एक इंट्रेंस होती है। जब भी कोई कीड़ा मकोड़ा इसके करीब आता है तो ये बबल खुल जाता है। जैसे ही कीड़ा इसके अंदर जाता है, बबल फौरन बंद हो जाता है और वहीं पर ये इस खुराक को डाइजेस्ट करना शुरू कर देता है। नंबर थ्री निपेंथस। दोस्तों, इस अजीब पौधे को ट्रॉपिकल पिक्चर प्लांट भी कहा जाता है। ये ज़्यादातर चाइना, मलेशिया, इंडोनेशिया और फिलीपींस के जंगलों में पाया जाता है। इसकी शक्ल एक अजीब सी लुक देती है। इसके अलावा इसे मंकी कप भी कहा जाता है क्योंकि बारिश के मौसम में बंदर इस पौधे से पानी पीते हैं। इसका साइज काफ़ी बड़ा होता है और ये पौधा ज़्यादातर इंसेक्ट्स का ही शिकार करता है, लेकिन इसके अलावा ये मेंढक और छोटे परिंदे भी खाता है। इसके अंदर पानी मौजूद होता है। जब भी कोई जानदार इसके अंदर जाता है तो वो इसमें डूब जाता है क्योंकि बाहर आने के लिए इसे सहारा नहीं मिल पाता क्योंकि इसके अंदर बहुत स्लिपिंग होती है। इसके अलावा अंदर मौजूद पानी बहुत गाढ़ा होता है और इसमें नेक्टो मौजूद होता है, जिसकी वजह से वो जानदार जल्दी ही दम तोड़ देता है।
नंबर टू जेनलीजिया। दोस्तों, ये पौधा नदी नालों और पानी वाली जगहों पर पाया जाता है। ये ज़्यादातर अफ्रीका, साउथ अमेरिका और सेंट्रल अमेरिका में पाया जाता है। ये असल में छोटे घास की तरह होता है, जिस पर पीले रंग के फूल लगते हैं। ये फूल इंसेक्ट्स को अपनी तरफ़ अट्रैक्ट करते हैं और जैसे ही कोई मक्खी वगैरह इसके करीब आती है, ये इसे पकड़ लेता है। इस फूल पर ऐसे हार्ड बाल होते हैं जिनसे इंसेक्ट्स इससे बाहर नहीं निकल पाती। इस पौधे की जड़ें नहीं होती, ये सिर्फ़ दो पत्तों पर मुश्तमिल होता है। एक पत्ता ज़मीन के अंदर होता है और दूसरा पत्ता सतह के ऊपर मौजूद होता है, जिसके ऊपर फूल लगता है। खाने के बाद ये जानवर को अंदर ले जाता है और ज़मीन में मौजूद पत्ते में जाकर पानी के साथ मिलकर ये खुराक डाइजेस्ट हो जाती है। ये पौधा वाकई में बहुत अजीब है। नंबर वन पिंगोक्यूला। दोस्तों, ये पौधा अमेरिका, यूरोप और एशिया में पाया जाता है। ये ग्रीन कलर का एक सिंपल सा नज़र आने वाला प्लांट लगता है, लेकिन इंसेक्ट्स के लिए ये जानलेवा है। इस पौधे के पूरे लीव्स पर एक स्टिकी ग्लू होती है। जब भी कोई इंसेक्ट्स इस पर आकर बैठती है तो वो इसके साथ चिपक जाती है। ये पौधा इन इंसेक्ट से विटामिन्स और मिनरल को ऑब्जर्व करता है। जैसे ही पौधे की ज़रूरत इस कीड़े से ख़त्म हो जाती है, ये इसे रिलीज़ कर देता है और नए शिकार का इंतज़ार करता है।